दही तो आपने खूब खाई होगी हमारे यहां लगभग हर घर में दोपहर के समय लच के साथ दही खाई जाती है दही खाने से कई तरह की फायदे होते हैं जैसे पेट से जुड़ी परिशानिय कम होती है और खाना असानी से हजम हो जाता है यही नहीं दही में स्ट्रेट, शुगर, कल्शियम, आईरन और मैंगनीशियम जैसे कई तत्व होते हैं जो से बैलेंस डाइट का एहम हिस्सा बनाते हैं सबसे अची बात है कि आप किसी भी उमर में दही खाना शुरू कर सकते हैं हाला कि दही खाने की वजह से सर्दी जुखाम लग सकती है इस नमस्कार आप देख रही हैं बोल्ड स्काई और मैं हूँ आप सभी के साथ क्रतिका दही कैल्शियम, विटामिन D, विटामिन, B12, प्रोटीन और पोटैशियम जैसे न्यूट्रीशियस तत्वों से भरबूर होता है ये तमाब पोशक तत्व हमारी हद्यों को मजबूत खती दही में मौजूद प्रोबायोटिक्स, लक्टोज के पाच्छल में सहायता कर सकते हैं जिससे लक्टोज एंट टॉलरेंस लोगों के लिए इसका सेवन करना आसान हो जाता है ये इंटेस्टाइन में मौजूद बैक्टेरिया को कम करते हैं और हमारे इंटेस्टाइन क कि आपका पेठ हमेशा भरा भरा रहता है। इन रिजल्ट आप लंबे समय तक कुछ खानी से पच्छते हैं और इस बचबे वज़ा ओपरीटिंग नहीं करते और वेट बैलेंस रहता है। इंप्रोफ बॉन हेल्थ खटी दही में मौझूद केल्चिम और विटामिटी काफी मात्रा में मौझूद होता है यह सभी तत्व हट्टियों को मजबूत देने में मलद करते हैं इसके साथ ही जो लोग नियमेत्रोप से इसका सेवन करते हैं वे ऑस्टेरियो पोरोसिस जैसे क कंभी बिमारियों के रिस्क से भी बच जाते हैं जैसा कि आपको पहले ही बताया गया है कि खटी दही में प्रोबियो टिक्स होता है यह तत्व सूचन को कम करने में मलद करता है इसके लावा चेहरे में होने वाले कील मोहासों को कम करता है एक्जीमा जैसी प्रब्लम से यह राहत दिलाता है यही नहीं खटी दही का सेवन करने से स्किन पर काफी पॉस्टिब असर देखने को मिलता है उमेद है आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और वी ऐसी वीडियो उसको देखने के लिए आप जुरूर रही हमारे साथ नमस्कार